Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा आज हम क्लास नाइन्थ की वीडियो करेंगे जो कि वीडियो है 26 science की। वीडियो सॉल्यूशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपनी क्लास की बाकी वीडियोस भी आप चैनल के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, क्लास वाइज प्लेलिस्ट बनी हुई है। Fundamental unit of life cell division की बात हम करेंगे। जिज्ञासा दीदी, how does organism grow in size and wound get repaired, कि कैसे ऑर्गेनिज्म धीरे धीरे उम्र के साथ अपने साइज में बढ़ता है और कैसे जो जख्म होते हैं वो हमारे ठीक होते हैं। ज्ञान, ऑल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो सेल डिवीजन के प्रोसेस से बढ़ते हैं। तो process by which is cell divided into two और मोर न्यू सेल्स, उसको हम क्या कहते हैं? सेल डिवीजन कहते हैं बेटा। In this process the cell which undergoes division is called as mother cell. और वो सेल जो इस काम को करते हैं, जो प्रोसेस है इस काम को करने का, उसको कहते हैं सेल डिवीजन। और जिस सेल से ये होता है उसको क्या कहते हैं? मदर सेल। जैसे हम माँ से बच्चे बनते हैं, ऐसे एक सेल से दूसरा सेल बनता है। As a result new cells produced are called as, बच्चे का नाम रख दिया daughter cell. Therefore all multicellular organisms grow in size, develop and replace dead cells by cell division. Gametes भी हमारी बॉडी में ऐसे ही बनते हैं और वूंड या चोट भी ऐसे ही ठीक बॉडी में होती है। दो तरीके की डिवीजन होती है बेटा। पहली माइटोसिस, जिसको कि इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं, जिसमें डॉटर मदर जैसी बिल्कुल सेम मदर सेल जैसे डॉटर सेल होते हैं और क्रोमोसोम नंबर डॉटर सेल और मदर सेल का सेम रहता है। ज़्यादातर बॉडी सेल्स में यही डिवीजन होती है। This take place in most of cells. Meiosis division take place only in the specific cells of organs, that is gamete. जब गैमेट्स बनाते हो तब हम ये का प्रोसेस करते हैं। इसमें मदर सेल जो होती है दो डिविजन्स करती है, और जैसे माइटोसिस में दो डॉटर सेल बनते हैं, यहाँ पे चार डॉटर सेल बनते हैं और उनका क्रोमोसोम नंबर आधा होता है as compare to mother cell. Half number of chromosome of daughter cell as compare to mother cell. जैसा आपको यहाँ पे दिखाया भी गया है कि पहले माइटोसिस थी कि ये क्रोमोसोम्स थे, सेल डिवीजन हुई, दो डॉटर सेल बने। तो इन डॉटर सेल्स के अंदर बिल्कुल कुछ वैसा ही सिस्टम है जैसा कि यहाँ था। तो क्रोमोसोम नंबर यानी कि बिल्कुल सेम रहा। ये बीच की फेजेस हैं, ये आपको अगली वीडियोस में शायद बताई जाएंगी, प्रोफेज, मेटाफेज और एनाफेज। यहाँ पर आप देखेंगे कि मदर सेल जो है मियोसिस वन के दौरान यहाँ पे दो माँ के हैं और दो पिता के क्रोमोसोम्स हैं। वो अगर आप आखिरी में देखेंगे तो यहाँ पर एक सेल में चार थे टोटल, ये वन टू थ्री फोर, ये दो पेयर थे, यहाँ पर एक एक ही है, एक ही रेड है, यहाँ पे दो रेड थे, तो यानी पहले से क्या हो गए, हाफ हो गए हैं। What is the importance of cell division in organism, की जो सेल डिवीजन होती है उसकी हमारी बॉडी में क्या इंपॉर्टेंस है। तो इसमें आप लिखेंगे ऑल मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म से लेकर रिपेयर तक। ये हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। Where does meiosis take place in organism, what is formed from the daughter cells in it. Meiosis कहाँ होती है और क्या बनता है, तो भाई गैमेट बनते हैं।
A human has 46 chromosome. What will be the number of chromosomes in the daughter cell if it undergoes through meiotic cell division? कितने होंगे? 23 क्रोमोसोम्स, क्योंकि इसमें हाफ हो जाते हैं। और फिर आपसे क्वेश्चन पूछा गया व्हाट इज सेल डिवीजन, तो भाई सेल डिवीजन क्या होता है? ये होता है। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to channel, keep supporting us, और अपनी क्लास की बाकी वीडियोस भी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर देखते रहें।